नमस्कार दोस्तो जै बजरंग बली दोस्तो हर किसी को आज के समय में अच्छी लाइफ चाहिए इसमें पैसा भी हो, सक्सेस भी हो और सब सुख भी हो लोग इसे पाने के लिए बहुत कुछ करते हैं लेकिन कई बार उन्हें कुछ हाथ नहीं लगता हाला कि कभी किसी चीज को पाने के लिए पुजा पाठ के साथ साथ मेहनत भी जरूर होती है कई बार मेहनत करने के बाद भी रेजल्ट ना मिले तो उसके साथ ही अगर आपको छोटे-छोटे उपाय कर लेते हैं या इन जोतिशी उपायों की मदद ले लेते हैं तो आपके जीवन में आपको बहुत बड़ा सफलता का मार खुलते वो दिखाई देता है दोस्तो इस दुनिया में जितनी भी चीजे हैं वे अपने आप में ही बेहत खास विचमतकारी हैं इसलिए तो जोतिशी उपायों में घर की रसोई में से या फिर बाजार में आसानी से मिलने वाली चीजों के दुवारा ही उपाय करने को बताए जाते हैं क्योंकि वे चोटी चोटी चीजें भी अपने आप में बेहत खास वे चमतकारी होती हैं दोस्तो अगर आपके जीवन में धनकी बहुती जादा हानी होती है और धनकमानी की मनों कामना आपके मन में जियों की तियों है तो आप वीडियो में जो हम आपको उपाय बता रहे हैं इस उपाय को एक बार अवश्य करके देखिए आपका जीवन ना बदल जाए तो कहना दोस्तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप करते हैं तो आपको अपने जीवन में सुख समर्दी और धन की कोई कमी नहीं होगी दोस्तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे निवेजन है कि आप किर्पया करके कमेंट बॉक्स में एक बार जय बजरन बरी अवशे लिख दे और वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब भी करें और साथ ही बैल के बटन को दवाना ना बोले दोस्तो आज के समय में हर किसी के घर में एक तुलसी का पौदा तो होता ही है घर में हरा भरा तुलसी का पौदा परिवार की पवित्रता और समर्दी का प्रतीक होता है तुलसी के पौदे को चल चड़ाते हुए अगर आप विशेश मंतर बोल दे तो आपके जीवन में सु एक हजार गुणा बढ़ जाता है वही साथ ही साथ रोग, शोग, बीमारी आदी सवी से आपको छुटकारा भी मिलता है. तो दोस्तों अगर आपके घर में तुलसी का पौदा नहीं है तो आप अपने घर में एक तुलसी का पौदा अवश्योगाएं. दोस्तों हिंदु धर्म में ऐसी मानेता है जिसके अनुशार अगर व्यक्ति अपना जीवन जीए तो उसके जीवन में किसी भी तरह की कोई परेशानी नहीं रहती कहा जाता है कि दुनिया में साहेदी ऐसा कोई व्यक्ति होगा जो परिशानियों से पूरी तरह मुक्त होगा हर किसी के जीवन में दोस्तों थोड़ी बहुत परिशानिया तो होती है या ऐसा कहें तो गलत नहीं होगा कि परिशानी हर व्यक्ति के जीवन का एक हिस्सा है पालन करने वाला व्यक्ति हमेशा सुखी जीवन जीता है। वहीं जो लोग धार्मिक नियमों का पालन नहीं करते हैं, उनके जीवन में कई तरह के दुख अपना घर बना लेते हैं। सास्त्रों में सूर्य उदय और सूर्य अस्त के महत्व के बारे में बताया गया है। ये दोनों समय पूजा पाठ करने के लिए बहुती सुब माने जाते हैं। इस समय पूजा पाठ करने से व्यक्ति के जीवन की सभी परेशानियों का खत्म हो जाती है और अंध हो जाता है और साथी साथ भगवान से धन प्राप्ति और सुख समर्जी का आशिरवाद भी हमेशा के लिए प्राप्त होता है। सुबह और साम को यानि सूरे अद्य के वक्त और सूरे अद्य के समय पूजा पाठ आजी करने से प्रेशानियों हमेशा के लिए दूर हो जाती है। सुबह सूरे अद्य के समय उठकर नाने के बाद सूरे को और तुलसी को जल चड़ाना बहुत इस्यूर मना जाता है। तुलसी को जल चड़ाना ही क्यों दोस्तो तुलसी को छूलेने मातर से भी मनुश्य पवित्र हो जाता है और उसके पापों का अंत होता है। भही तुलसी पर दीपक जलाने का अभी विदान है। सूराष्ट के समय तुलसी के पौदे के समक्स एक दीपक जलाना बहुत ही सूर माना जाता है। इसके साथ ही एक मंत्र जिसके बारे में आदमा को बताने वाले हैं। यदि इसका जाब किया जाए तो इससे व्यक्ति को ज श्री नारायन की पूजा सफल नहीं होती है। दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जिसकिसी व्यक्ति को अपने जीवन में धनकिया विलाशा होती है, धन प्राप्ति की इच्छा होती है, वे व्यक्ति अपने जीवन में कठोर से कठोर परिश्रम करता है, हर संभा प्रयास करता है क माता लक्षमी को प्रसंद कर पाए लेकिन दोस्तों भगवान नारायन की पूजा करने के बना माता लक्षमी को प्रसंद करना ना मुंकिन है और ऐसा भी माना जाता है जो व्यक्ति तुल्सी की पूजा नियमित रूप से करता है उसे श्री हरी विश्नु खुदी प्रसंद हो तुल्सी के पोदे को स्वर्क का पोदा भी कह जाता है। इसमें कई देवी देवताओं का वास भी माना जाता है। दोस्तों विश्णु कुरान के अनुसार अगर घर के मुख्य दर्वाजे पर तुल्सी का पोदा लगाये जाए 좋아요 तो इससे घर में हमेशा सुक सांती बनी रहती है और घर में सकारतमक उर्जा का प्रवाव बढ़ जाता है तुलसी के पौजे को सुबह जल चड़ाने और साम के समय उसके नीचे एक दीपक जलाने से घर परिवार में सुक सम्रदी हमेशा बनी रहती है और धन आने के नए नए मार्क खुल जाते हैं दोस्तों जब भी आप साम के समय दीपक जलाएं तो एक मंत्र जो आज की वीडियो में हम आपको बता रहे हैं उसका आपको 11 या 21 बार आपको उसका जाब करना चाहिए दोस्तों मंत्र है महाप्रसाद जन्नी सर्व सौभाग्यवर्देनी आदि व्यादी हरा नित्य तुल्सी तवे नमस्टुते दोस्तों इस मंत्र का अर्थ है हे तुल्सी आप जीवन में सभी प्रकार से सौभाग्य को बढ़ाने वाली हैं हमेशा आप लोगों की बीमारियों को दूर करके उन्हें सोच्त रखती हैं, आपको हमेशा नमशकार है। दोस्तों इस मंतर का आपको 11 या 21 बार जाब कर लेने के बाद हाथ जोड़ करके तुल्सी मा से अपनी सभी मनुकावना को एक बार बोल देना है। उसके बाद आप इस दीपक को उठा करके अपने घर में एक चक्कर लगाएं ताकि सभी जगे, सभी घर के सभी स्थानों को तुल्सी मा का आशिरवात प्राप्त हो। उसका आशिरवात आपको माता लक्ष्मी और माता तुल्सी के दवारा मिलता है। और इसी उपाए से स्री हरी बिश्नु का भी आपको आशिरवात प्राप्त होता है, जिससे आपके जीवन की धनकमाने की सभी च्छाएं पूरी हो जाती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही कल फिर आपसे मुलाकात होगी एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिद्धे में जाजा धन्यवाद कमेंट बॉक्स में लिखते रहे जैब जर्णबली